हेलो दोस्तों, तो आप लोग कैसे हो comment करके ज़रूर बताइएगा। एंड आप लोग जो थंबनेल पे देखा है, आज के इस वीडियो में हम वही सीखने वाले हैं। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, एक भी पार्ट मिस मत करना। मिस कर दोगे तो आपका जो एडिटिंग है, जो इफेक्ट्स है, सब कुछ आपका बिगड़ जाएगा। मैं स्टेप बाय स्टेप अच्छी तरीके से स्लोली स्लोली मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। एंड इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगा, वो अलाइट मोशन है। इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है और रेशियो जो है ना नाइन इस टू सिक्सटीन आपको रेशियो लेना है और बैकग्राउंड ब्लैक करके यहाँ से आपको क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है। सबसे पहले आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके आपको ऑडियो में जाना है और यहाँ से जो भी आपका ऑडियो है ना उसको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ऑडियो को सिलेक्ट कर लिया। करने के बाद आपको इसको ना बीट मार्क लगाना है, तो मैं यहाँ पे एक बीट मार्क लगा दिया और उसके बाद यहाँ पे आने के बाद मैं यहाँ पे एक बीट मार्क लगा दिया, ठीक है। तो आपको जित पूरा सॉन्ग्स को अच्छी तरह से सुन लेना है, सुन के आपको बीट मार्क पूरा लगा लेना है। तो मैं फिलहाल के लिए जो है आपको दिखाने के लिए मैं दो बीट मार्क लगाया। उसके बाद आपको फिर प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, एक शेप ले लेना है। शेप लेने के बाद आपको जाना है मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे, देन जूम इन वाला जो सेक्शन है उस पर जाना है और इसको आपको जूम करना है कहाँ तक, सेवन फिफ्टी बाई सेवन फिफ्टी, ठीक है। विड्थ भी सेवन फिफ्टी रहेगा और हाइट भी सेवन फिफ्टी ही रहेगा, देख सकते हैं। देन आपको आना है बैक। बैक आने के बाद आपको जाना है move and transform, sorry move and transform पे नहीं, आपको जाना है एडिट शेप में और यहाँ पे आपको वाई को सिलेक्ट रखना है और यहाँ से आपको वाई को बढ़ाना है वन फिफ्टी तक, ठीक है। और एक्स को बढ़ा लेना है आपको करीब यहाँ से एक सौ सात। ओके, सो आपको इतना कर लेना है। ओके, इतना करने के बाद आपको यहाँ से बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपको कलर एंड फिल पे आना है और यहाँ से आपको ये वाला चूज़ करना है। चूज़ करने के बाद आपको क्या करना है, इसको पकड़ के कुछ इस तरह से नीचे लाना है और इसको कुछ इस तरह से आपको नीचे ले लेना है। ओके, मैं इसको थोड़ा नीचे कर देता हूँ और इसको थोड़ा ऊपर कर देता हूँ। तो गाइज यहाँ पे आप लोग शेप देख सकते हो, कुछ इस तरीके से जो है बन के तैयार होने वाला है। ओके, तो मैं यहाँ पे इतना रख दिया। ओके, सो इतना करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से आपको आना है बैक। ओके, सो इतना बैक होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से फिर से आपको दूसरा एक शेप ले लेना है, ठीक है। तो यहाँ से ये वाला शेप लेने के बाद आपको मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना है, जूम पे जाना है और इसको आपको जूम कर देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ से इसको जूम कर देता हूँ, साढ़े छः सौ तक मैं जूम कर देता हूँ। ओके, सो आप देख सकते हैं गाइस मैं साढ़े छः सौ तक यहाँ पे जूम कर दिया। अब इतना जूम करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से तो गाइस सबसे पहले ये वाले इसको रख देना है और जो अपना रेक्टेंगल वन है ना, रेक्टेंगल वन को सिलेक्ट रखना। देन आपको जाना है कलर एंड फिल पे। उसके बाद आपको ये ब्लैक वाला जो पोर्शन है इसको सिलेक्ट करना है। करने के बाद आपको यहाँ से जो कलर लेना है वो कलर यहाँ से ले लेना है। ओके, कलर लेने के बाद आपको बैक आना है। तो इसको मैं थोड़ा सा और एडजस्ट कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से।
ओके, इस तरह से मैं एडजस्ट कर लिया। अब करने के बाद यहाँ से मैं बैक जाता हूँ। देन आपको रेक्टेंगल टू को सिलेक्ट करना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना है और आपको यहाँ से ऊपर में जाना है कुछ इस तरीके से। अगर आप लोग इसका साइज़ जो है थोड़ा बढ़ाना चाहते हो तो यहाँ से और भी बढ़ा सकते हो, कुछ इस तरीके से देख सकते हो, ठीक है। और इसको फिर से मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके थोड़ा एडजस्ट करना ताकि इसका जो तीनों साइड है ना वो बराबर आ जाए। ओके, सो इतना हमारा हो चुका है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक जाना है। ओके, अब आपको दोनों को सिलेक्ट रखना है, रेक्टेंगल वन रेक्टेंगल टू। आपको आना है पूरा वीडियो के एंड में और इसको यहाँ से पूरा एंड तक कर देना है। ओके, सो इतना कर देने के बाद आपको यहाँ से दोनों को अनसिलेक्ट करना है। इतना हो चुका। देन आपको करना है प्लस वाले आइकन पे क्लिक। आइकन पे क्लिक करने के बाद आपको मीडिया में जाना है एंड यहाँ पे आपका जहाँ पर भी आपका वीडियो यानी कि फ़ोटो है वो फोटो को आपको यहाँ से ले लेना है। जैसे ये वाला फोटो मैं यहाँ से ले लिया। ओके, सो यहाँ पे लेने के बाद मैं ये इसको क्या करूँगा, यहाँ से जाऊँगा बैक और इसको मैं इसको रेक्टेंगल टू के आपको नीचे ले लेना है, कुछ इस तरीके से देख सकते हो, ठीक है। रेक्टेंगल टू के नीचे ले लिया। अब आपको क्या करना है, इसको दोनों को जो रेक्टेंगल टू है और फोटो को दोनों को सिलेक्ट करके आपको इसको दोनों को मर्ज कर देना है कुछ इस तरीके से। आपको क्या करना है, फिर ग्रुप एंड मास्क वन में उसको क्लिक करना है, एडिट ग्रुप में जाना है, फोटो को क्लिक करना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना है और इसको थोड़ा एडजस्ट कर लेना है आपको कुछ इस तरीके से। देन आपको जूम इन जूम आउट पे जाना है और इसको आपको क्या करना है, इसको थोड़ा इस तरह से आपको फुल स्क्रीन पे ले लेना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से देख सकते हो, मैं ले ले रहा हूँ, तो ये ज़्यादा हो गया, इतना मैं रख देता हूँ। ओके, सो इतना रखने के बाद आपको यहाँ से बैक जाना है। तो आप लोग देख सकते हो गाइज हमारा जो ये ये बन के तैयार हो चुका है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसको फुल स्क्रीन लाने के लिए देख सकते हो यहाँ पे आधा अधूरा है, इसको फुल स्क्रीन लाने के लिए आपको ग्रुप एंड मास्क पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे एडिट ग्रुप पे जाना है। देन यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फोटो आधा अधूरा है, तो फोटो को क्लिक करना है, पूरा वीडियो के एंड तक जाना है और यहाँ से आखिरी तक पूरा एंड तक ले लेना है। ओके, अब मैं यहाँ से एक बार क्लिक करूँगा तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पूरा वीडियो के एंड तक आ चुका है। अभी गाइज हम इसके बैकग्राउंड और ये फोटो, ये दोनों का जो कलर है वो मैच करने वाले हैं अभी, ठीक है। तो ये भी ज़रा ध्यान से देखना। तो आपको क्या करना है, इसके लिए सबसे पहले आपको रेक्टेंगल वन को सिलेक्ट रखना है। उसके बाद आपको कलर एंड फिल पे जाना है। देन ये जो स्काई कलर है ना, इस पर आपको टैप करना है और यहाँ पर आप लोग ये जो ये सिलेक्ट वाला ऑप्शन है इसको क्लिक करके ना ये इसके टी शर्ट पर ऐसे कुछ तरह से लाना है। उसके बाद आपको यहाँ से ऐसे बैक कर देना है, ठीक है। और एक सेकंड ना, मैं यहाँ पे जाता हूँ, यहाँ पे क्लिक करता हूँ और इसका जो इसका जो ये ड्रेस का जो कलर है वो आपको ले लेना है कुछ इस तरीके से। ड्रेस का कलर लेने के बाद आपको इसको क्लिक करना है, तो देख सकते हो कि इस ड्रेस के कलर में आ चुका। उसके बाद ये जो दूसरे साइड में जो वाइट कलर है ना, वाइट कलर को सिलेक्ट रखना है, इसे कुछ इस तरह से क्लिक करके आपको ब्लैक ले लेना है। ब्लैक लेने के बाद इसको आपको क्या करना है, एडजस्ट करना है, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे एडजस्ट करना है, ये देख सकते हैं गाइज। तो कुछ इस टाइप से जो है आपको एडजस्ट कर लेना है। इसको आपको टॉप में रखना है एंड इसको थोड़ा सा आपको बस ये स्क्वायर के नीचे आपको थोड़ा इस तरह से आपको रख देना। तो आप गाइस देख सकते हो बैकग्राउंड और इसका जो फोटो है ना वो पूरा मैच हो चुका है। ओके, इसके बाद आपको बाहर टैप करना है। तो आप लोग देख सकते हो गाइस हमारा जो ये है पूरा भी बन के तैयार हो गया, ठीक है। अभी भी बहुत कुछ बाकी है, वीडियो पे बने रहिए, मैं आपको दिखा दूंगा। लेकिन हाँ, अगर पसंद आ रहा वीडियो तो लाइक ज़रूर कर देना। अभी गाइज हम लोग जो है बैकग्राउंड ऐड करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, देन मीडिया में जाना है और वही बैकग्राउंड को आपको क्लिक करके थ्री डॉट्स पे क्लिक करके उसके बाद फिल कंपोजिशन एरिया कर देना है। तो ये आ जाएगा हमारा, देख सकते हो। उसके बाद आपको एक बार बाहर टैप करना है, देन आपको क्या करना है, पूरा एक सेकंड, हाँ, इसको पूरा एंड तक आना है। आने के बाद इस फोटो को क्लिक सिलेक्ट करना है और यहाँ से आपको पूरा एंड तक कर देना है। ओके, इतना करने के बाद आपको इस फोटो को जो हमको बैकग्राउंड पे लाना है, तो कुछ इस तरीके से इसको हम पकड़ के ड्रैग एंड डाउन कर देंगे। तो ये देख सकते हैं गाइज ये पीछे आ चुका है। ओके, अभी हम लोग जो इस पे इफेक्ट वगैरह ऐड करने वाले हैं, तो इफेक्ट ऐड करने के लिए आपको फोटो को क्लिक करना होगा, देन इफेक्ट पे जाना होगा, ऐड इफेक्ट पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे आपको सर्च करना है सैचुरेशन, ठीक है। तो ये सबसे पहला आएगा सैचुरेशन एंड वाइब्रेंस, इसको क्लिक करना है और आपको स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक नहीं करना है, आपको मोनोक्रोम पे क्लिक कर देना है। करने के बाद एक देख सकते हो ये ब्लैक एंड व्हाइट में बन जाएगा। उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे ऐड इफेक्ट पे जाना है, देन आपको फिर से जाना है वहाँ पे और यहाँ से आपको एक इफेक्ट सर्च करना है गॉसियन ब्लर, उसको क्लिक करके स्टैंडर्ड सेटिंग पे टैप करना है, देन गॉसियन ब्लर को ओपन करना है और यहाँ से इसको फोर्टी फोर्टी फाइव तक ही आपको करना है, ज़्यादा आपको यहाँ पे ऐड नहीं करना है, ठीक है। अभी गाइज ये जो फोटो है ना, आपने थंबनेल पर देखा है थोड़ा सा टिल्ट हो गए, टिल्ट यानी कि थोड़ा एंगल उसका चेंज हो गए। तो आपको क्या करना है, एंगल चेंज करने के लिए जो फोटो है ना ये वाला रेक्टेंगल वन का, वो रेक्टेंगल वन आपको सिलेक्ट करना है, उसको क्लिक करना है। देन आपको जाना है मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे और सेकंड वाला ऑप्शन क्लिक करके इसको टिल्ट करना है आपको थ्री डिग्री तक। ओके, थ्री डिग्री करना है, ध्यान देना। उसके बाद आपको ये जो फोटो है बीच वाला जो फोटो वाला फोटो है ग्रुप एंड मास्क वन, ठीक है, उसका नाम है, तो मैं इसको टैप करूंगा, देन मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाऊंगा, सेकंड वाला ऑप्शन क्लिक करूंगा और यहाँ से मैं थ्री डिग्री तक बेंड कर दूंगा। तो यहाँ पर देख सकते हो गाइस हमारा इतना तो जो है फोटो बन के तैयार हो चुका है। तो अभी हम लोग वो ऐड करने वाले हैं जो आपने थंबनेल पर देखा है कि वो pause button, then next next song वाला बटन, ठीक है, तो वो वाले हम अभी ऐड करने वाले हैं। और यहाँ पे मैं जो भी मटेरियल यूज़ कर रहा ना, ये अगर आपको चाहिए तो मुझे INSTAGRAM पे आके मैसेज करना, आपको तुरंत मिल जाएगा वहाँ पे। तो आपको इसके लिए क्या करना है, सबसे पहले प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, मीडिया में जाना है और यहाँ से मैं ले लेता हूँ मेरा जो भी मैं अभी ऐड करने वाला हूँ, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने ऐड कर लिया। अभी आपको क्या करना है, इसको सिलेक्ट रखना है। सिलेक्ट रखने के बाद मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना है और इसका जो ये है ना एंगल, उसको आपको सबसे पहले एंगल को ही चेंज करना है। देन आपको इसको क्लिक करना है थर्ड वाले ऑप्शन को और इसको आपको छोटा करना है। ये जो फोटो है ना, फोटो के बराबर आपको कर देना है, ठीक है। तब जाके ये दिखने में अच्छा लगेगा, देख सकते हो। इसको थोड़ा सा मैं मूव कर लेता हूँ इस साइड में।
ओके, इतना करने के बाद मैं इसको और थोड़ा सा जूम कर दूंगा, ठीक है। अब इसको मूव करके मैं कहाँ लाऊंगा, नीचे की तरफ ले लाऊंगा। देख सकते हैं गाइस यहाँ पे मैं नीचे लाया। ओके, अब नीचे लाने के बाद इसको क्या करूँगा, मैं एडिट शेप में जाऊँगा और इसका जो ये है ना इसको थोड़ा सा मैं इसे छोटा कर दूंगा ताकि ये बराबर पोजीशन पे आ जाए। ओके, सो इतना करने के बाद मैं यहाँ से बैक जाऊँगा। जाने के बाद इसको क्लिक रखने ही आपको ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी में जाना है और यहाँ से आपको लाइटन में जाना है, स्क्रीन आपको कर देना है। देख सकते हैं गाइस यहाँ पे आ चुका है। देन आपको पूरा एंड पे आ जाना है। एंड पे आने के बाद इसको आपको क्या करना है, यहाँ से एंड तक कर लेना है, ठीक है। तो ये जो है इतना तक सेटिंग्स हमारा हो चुका है। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हो ये भी जो कितना सॉन्ग्स हुआ है वो देख सकते हो यहाँ पे चलने लगा, ठीक है।
प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है, टेक्स्ट पे जाना है और यहाँ पे आपको जो लिरिक्स है ना वो लिरिक्स आपको लिख लेना है। तो मेरा जो भी लिरिक्स है मैं यहाँ पे लिख ले रहा हूँ। ओके, उसके बाद आपको इसको सेंटर करना है, देन रोबोटो रेगुलर पे क्लिक करके व्यू ऑल फॉन्ट्स पे जाना है और यहाँ पे आपको एक फॉन्ट को सर्च करना है, ठीक है, रोबोटो सर्च करना और नीचे आना, रोबोटो कंडेंस्ड बोल्ड इटैलिक, इसको क्लिक करना है। करने के बाद इसका जो कलर है कलर को सिलेक्ट करके व्हाइट कलर ले लेना और यहाँ से टिक कर देना, ठीक है। उसके बाद आपको जाना है यहाँ से इफेक्ट में, इफेक्ट में जाने के बाद ऐड इफेक्ट करना है और यहाँ पे आपको एक इफेक्ट ऐड करना है, वो है टेक्स्ट स्पेसिंग। तो मैंने सिलेक्ट कर लिया, देन स्टैंडर्ड सेटिंग पे टैप करना है और इसका जो लेटर की जो स्पेसिंग है वो आपको करीब 15 तक रखना है, ठीक है, बेटर दिखने के लिए। उसके बाद यहाँ से बैक आना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके सेकंड वाला ऑप्शन क्लिक करके इसका भी एंगल आपको कुछ 3 डिग्री तक बेंड कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक आना है, देन इसको मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके इसको आपको खींच के इस तरह से नीचे ले लेना है कुछ ऐसा, और जहाँ तक आपका लिरिक्स होगा ना वहाँ तक ही आपको इसको बढ़ा लेना है इस तरह से। ओके, सो आप देख सकते हो गाइज हमारा ये आ चुका है। अभी आपको क्या करना है, यहाँ से एक शेप सिलेक्ट करना है। तो सबसे फर्स्ट वाले बिटमार्क पे आना है, प्लस आइकन पे क्लिक करके एक शेप लेना, लेने के बाद मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आना, सॉरी मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे नहीं, एडिट शेप में आना और इसका जो भी साइज़ है ना वो आपको इस तरह से बढ़ा लेना है कुछ, ठीक है, ताकि हमारा जो लिरिक्स है ना वो इसके नीचे ढक जाए। और वाई को भी क्लिक करके इसको जो है इसका थिकनेस आपको कम कर देना कुछ ऐसे। देन आपको बैक आना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके इसका जो भी एंगल है वो एंगल आपको 3 डिग्री तक बेंड करना है। बैक आना, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आना और इसको खींच के आपको कुछ इस तरीके से ऐसे लगा लेना है, ठीक है, ताकि ये लिरिक्स ना दिखे। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हो लिरिक्स अभी नहीं दिख रहा। तो मैं क्या करूँगा, इसको पकड़ूंगा और इसके इधर आ जाऊंगा, आने के बाद इसको फुल कर दूंगा। ओके, सो इतना हो चुका। इतना होने के बाद मैं फ़िलहाल के लिए जो है ना रेक्टेंगल 2 को मैं नीचे ले लूँगा और लिरिक्स को क्लिक करके मैं इसको थोड़ा एडजस्ट कर लूँगा, इसे ऊपर कर को कर लूँगा। ओके, अब आपको क्या करना है गाइस, यहाँ से सेंटर में ले लिया। अब आपको यहाँ से चले जाना है, इसका जो टेक्स्ट है ना, ये टेक्स्ट को आपको ना इसको इस तरह से मूव करके ना एकदम लास्ट में लाना है। ओके, एक लेटर के आपको रख देना है अंदर। देन आपको स्टार्टिंग में आ जाना है,
प्लस एक दे देना है, एंड में आना है, एक प्लस दे देना है। अब आपको टेक्स्ट को ना कुछ इस तरीके से आपको खींच के इस तरह से मूव करना है। एक पीछे पीछे देख सकते हो एक ब्लैक कलर की लाइनिंग आ रहा है, तो ब्लैक कलर का जो लाइन है ना वो लाइन एक सेकंड ना यहाँ तक रखूंगा मैं, ठीक है। तो लाइन जो है एकदम स्ट्रेट होना चाहिए, तभी जाके ये शो अच्छे से दिखेगा। तो अब देख सकते हो गाइज ये आ चुका। अब मैं क्या करूँगा, फिर से टेक्स्ट को सिलेक्ट करके रेक्टेंगल के पीछे लाऊंगा। रेक्टेंगल के पीछे लाने के बाद मैं इस दोनों को सिलेक्ट करूंगा। करने के बाद जो ऊपर में जो ग्रीन बॉर्डर आया ना उसमें से जो सेकंड वाला ऑप्शन है उसको मैं क्लिक करूंगा। तो यहाँ पे सेकंड वाला ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हो हमारा जो लिरिक्स है वो कुछ इस तरीके से बन के तैयार हो चुका। अभी आपको आगे की लिरिक्स क्या करना है, इसको क्लिक करना है, यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके इसको डुप्लीकेट लेयर करना है। जो डुप्लीकेट अभी बनाया है उसको क्लिक करके आपको कुछ इस तरीके से आगे वाले लिरिक्स पे आपको इस तरह से सेट करना है। तो मैं यहाँ पे पहले सेट कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। बाकी का यहाँ से कट कर लेंगे। ओके, सो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो तेरे दिल से ना, फिर दूसरा वाला जब लिरिक्स आएगा वहाँ पे आपको चेंज करना है, तो उस पर क्लिक करना है, एडिट ग्रुप में जाना है और यहाँ पे आपको जो नेक्स्ट वाला जो लिरिक्स होगा वो आपको ऐड करना है, ठीक है। कभी खेलूँ तेरे दिल से ना कभी खेलूँगा, उसके बाद आपको टिक कर देना है और यहाँ से आ जाना है बैक। ओके सो गाइज अभी आप लोग देख सकते हो तेरे दिल से ना कभी खेलूँगा। ओके, इतना हो चुका। आ, ये जो ग्रुप एंड मास्क है ना, सॉरी ग्रुप एंड मास्क नहीं, ये जो रेक्टेंगल वन है उसको क्लिक करना है। ब्लेंडिंग एंड ओपोसिटी में, सॉरी ब्लेंडिंग एंड ओपोसिटी नहीं, बॉर्डर एंड शेडो में जाना है। थर्ड वाला ऑप्शन क्लिक करना है, यहाँ से शेडो को अनेबल करना है और इसका जो साइज़ है वो आपको बढ़ा लेनी है, कुछ 60 तक आपको इस तरह से बढ़ा लेनी है, बैक आ जाना है। ओके सो गाइज अभी आप लोग देख सकते हो इतना तो बन के तैयार हो चुका। अब आप लोग क्या करना है, यहाँ से फुल स्क्रीन आपको सबसे स्टार्टिंग में आना है और एक ना एक शेप लेना है, फुल स्क्रीन कर देना इसको, थ्री डॉट्स पे क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया करना है और इसको पूरा एंड तक लेके जाना है, कुछ इस तरीके से देख सकते हो। एंड पे आने के बाद यहाँ से मैं कलर एंड फिल पे जाऊँगा, ब्लैक कलर चूज़ करूँगा, ठीक है। बैक आऊँगा, इफेक्ट्स में जाऊँगा और यहाँ पे ऐड इफेक्ट करूँगा और यहाँ पे मैं टाइप करूँगा सिंपल। ओके, तो सिंपल स्टार, स्टार फील्ड आ गया। देन स्टैंडर्ड सेटिंग पे क्लिक करना है, आपको स्केल पे आना है और इसको स्केल को जो है आपको कुछ बढ़ा लेना है। तो मैं यहाँ पे जैसे कि मैं बढ़ा लेता हूँ, दो कर लिया। देन आपको जेड पे क्लिक करना है पोजीशन पे आके, और स्टार्टिंग में आपको एक प्लस आइकन दे देना है, यानी कि प्लस मार्क दे देना है, और एंडिंग में आने के बाद आपको एक प्लस दे देना है, ठीक है। और इसको कुछ इस तरीके से बढ़ा लेना है आपको जितना बढ़ाना चाहते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ से करीब छः सौ रख दिया। ओके, सो इतना करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से इसको पकड़ के आपको लाना है इस तरह से फोटो, ये जो हमारा जो फोटो है ना, एक सेकेंड ना, ये जो फोटो है यहाँ पे लाना है। फोटो के यहाँ पे लाने के बाद इसको क्लिक करके ब्लेंडिंग एंड ऑपोजिटी पे जाके लाइटन पे क्लिक करके स्क्रीन कर देना है, ठीक है। तो जैसे आप स्क्रीन कर दोगे तो उसके बाद हमारा जो वीडियो है आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा, देख सकते हो गाइज ये पीछे कुछ इस तरीके से जो है वो स्टार्स देख सकते हो वो चलने लगेगा। ओके, एक सेकंड हाँ, थोड़ा ये लैग हो रहा है तो मैं एक काम करूँगा, स्टार्टिंग में आ जाऊँगा और आप लोग देख सकते हो गाइस पीछे की तरफ थोड़ा जो स्टार से वो चलने लगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से जो है चलने वाला है। यहाँ पे मैं ना H D R effect add करने वाला हूँ, ठीक है। तो ये आपको भी टेलीग्राम पे, यानी कि टेलीग्राम पे नहीं, इंस्टा पे आके मैसेज करना, तो ये भी आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो H D R effect Debjyoti Das करके नाम है। मैं उसको क्या करूँगा, सबसे पहले ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद इस पर प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके ना इसको सिलेक्ट ऑल लेयर करूँगा, फिर से प्लस आइकन पे क्लिक करूँगा, कॉपी थ्री लेयर्स करूँगा, इसको कैंसिल करके मैं यहाँ से बैक जाऊँगा। देन मेरा जो प्रोजेक्ट है उसको ओपन करूँगा और यहाँ पे प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके मैं यहाँ से पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ से पेस्ट कर दिया, आप देख सकते हो हमारा जो इफेक्ट है ना वो ऐड हो चुका है यहाँ पे फाइनली, ओके। और यहाँ पे जितना भी ये इफेक्ट है ना इसको आपको क्या करना है, तीनों को इस तरह से सिलेक्ट करना है। इस तरह से सिलेक्ट करने के बाद आपको इसको क्लिक करना है और पूरा एंड तक आ जाएगा। तो गाइज यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा जो वीडियो है ना वो फाइनली पूरा बन के जो है तैयार हो चुका है, आप लोग देख सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ से ऊपर में जो एक्सपोर्ट का बटन है उसको क्लिक करके यहाँ से आप लोग अपना वीडियो को एक्सपोर्ट कर लेंगे, तो आपका जो वीडियो है वो बन के तैयार हो जाएगा। तो गाइज ये रहा इसका ट्यूटोरियल। अगर आपको पसंद है वीडियो तो लाइक कर।